राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब हमारी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको अनन्चतुरदर्शी की पूजा का शुम महुरत पूजा बिधी और महत्वू पताएंगे हिंदू कलेंडर के अनुसार अनन्चतुरदर्शी हर साल भातो मार्शुकल पक्ष की 14 यानि की 14 में दिन मनाई जाती है इस सार अनन्चतुरदर्शी 12 सितंबर को है अंग्रेजी कलेंडर के अनुसार ये सितंबर के महिने में पढ़ती है कणिश चतुईथी के दस दिन बाद 11 दिन अनन्चतुईदशी आती है अनन्चत्यदर्शी के दिन भगवान विश्णों के अनन्चत्यदर्शी के अनन्चत्यदर्शी को अनन्चत्यदर्शी के नाम से भी जाना जाता है अनन्चत्यदर्शी प्रत का जिक्र महाभारत में भी मिलता है इस ब्रत को कैनी से सभी संकटों से मुक्ती मिलती है ऐसी माननेता है कि भागवान कृष्ण की सलार से पांडवो ने भी इस ब्रत को उस समय किया था जब बे बन-बन भटक रही थे माना जाता है इस ब्रत को करने से दृद्धता का नाश होता है और ग्रहों की बाधाएं भी दूर होती है यह दिन भागवान भिष्ण की पूजा अचिना का होता है इस दिन भागवान भिष्ण की उपासना के बाद अनन सूत्र बांदा जाता है इस सूत्र में चोधे गांट लगाई जाती है मानिता है कि भागवान ने चौधे लोग बनाए जिन में सत्य, तप, जन, मह, स्वर्ग, भुव, भू, अतल, बितल, सुतल, तलातल, महातल, रसातल और पाताल शामिल है कहा जाता है कि अपने बनाए इन लोगों की रक्षा के लिए श्री हरी विश्णू ने अलग-अलग चौधे अप्ताल लिए मानिता है कि अन्यचे तुद्शी के दिन भागवान विश्णू के अन्यचे रूप की पूझा करने से भक्तों की मनुकामनाय पूर्ण होती है माना जाता है इस दिन ब्रत करने के इलाबा सच्चे मन से विश्णू सहस्तर नाम इस्तरोत का पाठ किया जाए तो धन धानने उन्नेती प्रगती खुशाली और संतान का स्वभाग्य प्राप्त होता है इस दिन गणिस विशरजन के साथ गणिस उस्तप का भी समापन होता है वहीं जैन धर्म में इस दिन को पर्रे शुड़ पर्व का अंतिम दिवस कहा जाता है अनन्चत्यदशी भक्ती एकागरता और सौहाद्र का प्रतीख है देशबरन में इस दिवहार को धूमधाम से मनाया जाता है अनन्चत्यदशी के दिन भग्वान के अनन सरूप के लिए ब्रत रखा जाता है इस दिन अनन्त सूत्र बांता जाता है इसत्रियां बाई हाथ यानिकी लेफ्ट हैंड में और पुरुषदाई हाथ यानिकी राइट हैंड में अनन सूत्र धारण कहते हैं मानने ताहे कि अनन सूतर पहनने से सबी दुख और परिशार्या दूर होती हैं अनन चतुय दर्शी तिथी और शुम महुरत अनन चतुय दर्शी की तिथी 12 सितंबर 2019 को है चतुय दर्शी तिथी प्रारंब होगी 12 सितंबर 2019 को सुभे 5 बच कर 6 मिनर से चतुय दर्शी तिथी समाप्त होगी 13 सितंबर की सुभे 7 बच कर 35 मिनर तक अनंद 14 दशी पूजा का महुरत है 12 सितंबर की सुभे 6 बच कर 13 मिनर से 13 सितंबर की सुभे 7 बच कर 17 मिनर तक अनंद 14 दशी की पूजाबिदी, अगनी पुराण में अनंद 14 दशी के महतम्मे का वर्णन मिलता है इस दिन ब्रत रखकर भगवान विष्णों के अनंत रूप का पूजन होता है इस ब्रत की पूजा दिन के समय होती है पूजा विधी इस प्रकार है सबसे पहले अनंचतुर्दशी पर इसनान करके सच्च बस्त थारन करें और प्रत रखने का संकल्प लें फिर अपने घर में मंदिर के पास पूर्व दिशा में एक लकड़ी का पट्टा याने की चौकी रखें चौकी पर कुमकुम से एक अश्टदल कमल बनाएं अश्टदल कमल पर भगवान विष्णू की तस्वीर रखें फिर भगवान विष्णू के सामने थोड़े से चावल रखकर चावल के ऊपर एक कलश रखें कलश में शुद्ध जल भरें कलश में थोड़ी सी हल्दी डालें थोड़े से सापु चावल डालें और कलश पर आप स्वास्तिक का एक चिन्न बनाएं आप कलश के ऊपर अश्ट दलों बाला कमल रखें कमल पर कुशा का सुत्र चड़ाएं अश्ट दल वाला कमल ना हो तो अश्ट दल वाले कमल का आप पातर रख सकते हैं पात्र भी ना हो तो एक कटोरी या प्लेट में आप कुमकुम से अश्ट दल कमल बना कर उसे भी कलश के उपर रख सकते हैं कुशा के सुत्र को भगवान अनंत का रूप माना जाता है अगर कुशा का सुत्र ना हो तो आप कच्चे धागे का या फिर मौली कलाबे का सुत्र भी भगवान अनंत का रूप मान कर कलश के उपर रख सकते हैं इसके बाद एक छोटी सी कटोरी लें कटोरी में थोड़ा सा शुद्ध जल लें उसमें थोड़ी सी कुमकुम थोड़ी केसर और थोड़ी सी हल्दी मिलाएं इसके बार मौली या कलाबे का एक टुकड़ा ले या फिर कच्चा डोरा ले इसमें चौधे गाठ लगाएं और भगवान विश्णू का इस्मरन करते रहें अब इस चौधे गाठ वाले अनन्त को आप जो आपने जल में हल्दी कुमकुम मिलाया है उसमें डुवो कर रखतें अब भगवान अनन्त से इस तरह प्रात्ना करें ही बासुदेव इस अनन्त संसार रूपी महा समंद्र में डूबे हुए लोगों की रक्षा करो तथा उन्हें अनन्त के रूप का ध्यान करने में सलम्न करो अनन्त रूप बाले प्रभू तुम्हें नमशकार है अब एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंदे धूपत्ती जलाएं भगवान जी को और कलश पर पुश्पु अर्पित करें इसके बार भगवान जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं अब भगवान जी के इस मंत्र का जाप करें मंत्र का जाप करने के बाद भगवान श्री हरी विष्णू को आप कुमकुम और हल्जी से तिलग करें इसके बार आपने जो चौदे गाठ वाला सूत्र चलन और हल्दी में भिगो रखा है उसे बहार निकालें उसकी हर गाठ पर भी आप हल्दी और कुमकुम से तिलग करें अब इस चौदे गाठ वाले सूत्र को आप कलश के ऊपर रखे हुए भागवान अनंत सरूप को सूत्र से इसपर्ष कराएं इसके बाद भागवान श्री हरी विश्नु के चरन से इसपर्ष कराएं अब इस रक्षा सूत्र को आप अपनी कलाई, बाहें या फिक गले में धारन करें महिलाएं अपने बाएं याने की लेफ हैंड पर धारन करें और पुरुष अपने राइट हैंड पर याने की ताइने हाथ पर धारन करें इसके बाद भागवान श्री हरी विश्नु की आरती करें हो सके तो विश्नु शहस्तर नाम का पाथ चरूर करें और अनन्च चतुदशी की कथा को चरू सुने सूत्रवानने की बाद ये था संबब आप भ्राम्मण को भूजन कराएं या फिर कुछ दान दें अगर उस समय दान नहीं दे सकते तो दान के लिए बस्तुद निकाल कर रखतें इसके बाद अपने परिवार के शहित प्रशात क्रहन करें मानने ताहे कि अनन्च सूत्र पहनने से सभी दुख और परिशानिया दूर हो जाती है और भागवान श्री हरी विश्नु अपनी भक्तों की रक्षा करते हैं उन्हें सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति दिलाते हैं अगर आप यह अनन्च सूत्र अपने परिवार के सभी सदस्यों के हाथ पर बादना चाते हैं तो सभी सदस्यों के लिए अनन्च सूत्र बना कर आप जल में भिगो कर उसकी पूजा करें और अपने बांदने के बार परवार के सभी सदस्यों के हाथ पर बांदें लेकिन ध्यान रखे 14 गाटबाला अनन सूत्र केवल एक ही ब्यक्ति के हाथ पर बन सकता है अनन सूत्र बांदने के बार इसे उतारना नहीं चाहें अगले वर्ष जब अनन्चत्रदशी आए तब इस तरह से पूजा करके पुराने अनन्चत्र को आप उतार दें और नई को बांद लें और पुराने को शुत्र भेते जल में विसरचित कर दें शाम को भी आब भगवान विश्णू और कलश के सामने सुत्र घी का दिया जलाएं और आती करें और रादबा चौकी को ऐसे ही रखा रहने दें अगले दिन भगवान विश्णू को मंदिर में पुनहा इस्थापित करें और जो कलश में शुद्ध जल है उसे आप किसी पौधी की जड़ में डाल दें और चावलों को पक्षियों को डाल दें और कलश के उपा जो अनन सूतर रखा है उसे भी शुद्ध भहते जल में विसर्जित करते हैं अनन चतुरदर्शी ब्रत में नमक रहित भोजन करना चाहिएं ब्रत में ब्रत बाला नमक भी नहीं खाया जाता अगनी पुराण के अनुसार अनन चतुरदर्शी के दिन आटे की मोटी पूडियां या रोटी बनाने की परंपरा है इसलिए इसे रोट चतुरदर्शी भी कहा जाता है ब्रत में केबल एक समय ही अनगरहन किया जाता है देन में आप फलहार कर सकते हैं लेकिन अन्न का भोजन केबल एक समय ही करें मीठी रोट बनाकर पहले भगवान ची को भोग लगाएं फिर उसमें से आधी रोट आप किसी भ्रामर को दान करें और फिर आधी रोट खाकर अपना ब्रत पूरा करें ध्यान रखें ब्रती जितना भोजन करें उतना ही भोजन पहले प्राम्मर को दान कर दें उसके बाद ही भोजन ग्रहन करें अगर आपके घर के आसपास ब्राम्मर ना हो तो आप यह भोजन गौ माता को खिला दें उसके बाद ही भोजन ग्रहन करें अनन चतुई दशी का ब्रत 14 वर्षों तक किया जाता है 14 वर्ष ब्रत करने के बाद इसका उध्यापन किया जाता है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूले हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंसर जिस्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे भेवी इसका लाव उठा सके और हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स फॉर वाचिंग राधे राधे